Hey guys, welcome back to our channel Shan auto. Finally Hero बहुत ही जल्द अपने नेक्स्ट जनरेशन हंक मॉडल को इंडिया में लॉन्च करने वाली है, जिसके लिए बाइक की टेस्टिंग भी स्टार्ट कर दिया जा चुका है। सो टेस्ट म्यूल से बाइक के क्या कुछ स्पेसिफिकेशन पता चल पा रहा है, कौन कौन से फीचर्स दिए जाएंगे, बाइक का ओवरऑल लुक कैसा रखा जाएगा एंड ये कब तक और कितने प्राइस रेंज के अंदर इंडिया में लॉन्च किया जाने वाला है, इन्हीं सब डिटेल्स के बारे में आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। साथ ही बाइक के लॉन्चिंग को लेकर एक रूमर सामने आया है, जिस चीज़ के बारे में आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। इसलिए वीडियो जो है काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, आप इसे बिना स्किप किए पूरा ज़रूर देखिए। बेसिकली 160 सीसी सेगमेंट में Hero Hunk 160R एक काफ़ी प्रीमियम मशीन हुआ करती थी, जिसे पहले इंडियन मार्केट में सेल किया जाता था एंड ये अपने टाइम की बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर मॉडल भी हुआ करती थी। बट इसके अपग्रेडेड मॉडल को कभी भी इंडिया में लॉन्च नहीं किया गया, जिस वजह से बाइक की सेल कॉन्स्टेंटली डाउन होती गई और एक टाइम पे इसे डिसकंटिन्यू करना पड़ा, जिसकी जगह अब मार्केट में हीरो एक्सट्रीम और एक्सपल्स ने ले लिया है। हालांकि दोस्तों, बाइक की अपग्रेडेड वर्जन इंटरनेशनल मार्केट और बांग्लादेश, कोलंबिया जैसे जगहों पर एक साल पहले ही लॉन्च कर दिया गया था, जिसे अब जाकर इंडियन मार्केट के अकॉर्डिंग टेस्टिंग करके लॉन्च किया जाने वाला है। स्पॉटेड इमेज को क्लोजली देखने पर आप ये समझ पाएंगे बाइक लॉन्च के लिए ऑलमोस्ट तैयार है। बाइक के लुक को एक्सट्रीम 200R से बहुत ही ज़्यादा इंस्पायर्ड रखा गया है, जिसके ज़्यादातर बॉडी पार्ट्स जैसे कि टैंक की design, tank shrouds, alloy wheels, headlight की डिज़ाइन, एग्जॉस्ट कैनिस्टर, ज़्यादातर सब कुछ एक्सट्रीम 200R जैसे ही दिखाई दे रही है। Hero Hunk 160R के इस newmodel में ज़्यादातर चेंजेस इसके इंजन और स्पेसिफिकेशंस में किए जाने वाले हैं, होंडा की यूनिकॉर्न और रिसेंटली लॉन्च्ड बजाज P150 के साथ कंप्लीट करने के लिए। बाइक के अंदर सेफ्टी के लिए सिंगल चैनल एबीएस दिया जाएगा, एलॉय व्हील्स होंगे, एलईडी टेल लाइट और हेलोजन हेडलाइट का यूज़ देखने को मिलने वाला है। सस्पेंशन के लिए बाइक के रियर में मोनोशॉक सस्पेंशन यूनिट और फ्रंट में टेलीस्कोपिक फ्रंट फॉक का यूज़ किया जाएगा और साथ ही फुल्ली डिजिटल मीटर कंसोल भी ऑफर होने वाली है विथ हीरो की एक्सटेक कनेक्टिविटी, जिसमें ब्लूटूथ कनेक्टिविटी, यूएसबी चार्जिंग और नेविगेशन जैसे काफ़ी सारे एडिशनल फीचर्स भी ऐड कर दिए गए हैं। इसके अलावा बाइक के इंजन को लेकर एक न्यूज़ सामने आई है। हीरो अपने इस newmodel में एक्सट्रीम 160R की इंजन को यूज़ करने वाली है। 160 सीसी की single cylinder 4 stroke air cooling system वाली इंजन, जो एक्सट्रीम में 15 bhp तक की पावर और 14 Nm तक का टॉर्क जनरेट करके दे देती है। बट 2023 वाले हंक के लिए इंजन को पहले से डीट्यून्ड किया जाएगा ताकि ये सेगमेंट के बाकी मॉडलों से ज़्यादा पावर और बेहतरीन परफॉर्मेंस दे पाए।
अब बात करें लॉन्चिंग की तो आ रहे रूमर्स के अकॉर्डिंग बाइक अप्रैल के फर्स्ट में ही लॉन्च हो जाएगी, बट कंपनी ने अभी तक कंफर्मेशन नहीं दिया है। तो एक चीज़ क्लियर है कि बाइक 2023 के मिड तक ही लॉन्च होते हुए देखने को मिलेगा, जिसमें टोटल दो वेरिएंट्स ऑफर किए जाएंगे। एक होगा बेस वेरिएंट और दूसरा एक्सटेक मॉडल, जिनमें से बेस वेरिएंट का प्राइस 95,000 के अराउंड रखा जाएगा और स्मार्ट एक्स कनेक्ट वाला वेरिएंट आपको वन लाख फाइव थाउजेंड के अराउंड लॉन्च होती हुई देखने को मिलेगी।